बेटा है एक देना।
Hello everyone, welcome to ias point. आज हम लोग यहाँ पे अपना देखने वाले हैं पारंपरिक धारणा यानी कि इसके आंतरिक सुरक्षा के बारे में, ठीक है। तो उस अभी जो हम पढ़ रहे थे सुरक्षा यानी कि समकालीन विश्व की सुरक्षा की बात कर रहे थे, तो उसमें से हमने देखा था कि सुरक्षा एग्जैक्टली में इसकी डिफिनेशन क्या होती है। हमने सुरक्षा तो कह दिया, बट कैसे डिफाइन करेंगे कि सुरक्षा है, ठीक है। हमने मान लीजिए अधिकार कह दिया कि हमें अधिकार है, बट आप डिफाइन कैसे करोगे कि आपको अधिकार क्या है, किस चीज़ पे आपको अधिकार है या आपके अधिकारों को हनन हो रहा है, तो आप कैसे बता पाओगे कि ये हमारे अधिकार है और इनका हनन हो रहा है, ठीक है। तो उसकी एक एग्जैक्टली हमारे पास क्या होनी चाहिए, डिफिनेशन होनी चाहिए। तो इसमें भी यही है कि सुरक्षा का तो मेन मकसद जो हम लोग अभी सुनते ही बढ़ रहे हमारे दिमाग में आता है कि सुरक्षा मतलब कि हमारे लिए कुछ हार्म हो रहा है, वो हमारे मतलब ऐसा कह सकते हैं कि सुरक्षित नहीं है या उससे हम असुरक्षित हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पे अभी हम राष्ट्रीय स्तर पे देखते हैं तो पारंपरिक धारणा और अपारंपरिक धारणा की हमने बात की थी। अभी पारंपरिक धारणा में ही आपका क्या चल रहा है, यहाँ पे बाहरी सुरक्षा की हम लोग बात किए। अब हम बात करेंगे उसमें आंतरिक सुरक्षा की, ठीक है। बाहरी सुरक्षा से रिलेटेड कुछ बातें जो थी वो हम लोग देखे थे, और आज के लिए मैं आपका एक क्वेश्चन दे रही हूँ, मेंस का क्वेश्चन है, प्लीज़ आप लोग सॉल्व करने की कोशिश करिएगा। और ये क्वेश्चन देने का मेरा मकसद सिर्फ इतना है कि अभी जो हम पढ़ रहे हैं ना, तो उससे रिलेटेड आपके क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं, बस मैं इतना बताना चाह रही हूँ, ठीक है। बिल्कुल परेशान मत होइएगा कि हमसे ये क्वेश्चन का आंसर नहीं बन रहा है। ये 2017 में पूछा गया था जीएस पेपर 2 में। आ, पूछा को क्वेश्चन क्या गया था, आपके पास क्वेश्चन पेपर हो तो वहाँ से भी आप देख सकते हैं। इसमें क्या पूछा गया था कि चीन, ठीक है, ध्यान से सुनिएगा जो अभी मैं बताती हूँ कि हमारे पड़ोसी जो देश होते हैं उनके साथ किसी भी राष्ट्र के साथ यदि कोई भी संबंध कैसा भी है, यदि चीन के साथ पाकिस्तान के साथ अच्छे संबंध है या बुरे संबंध है, उसका हमारे देश पे क्या इफेक्ट पड़ेगा, आ, यहाँ की बातें हम लोग समझ चुके हैं, ठीक है। इससे पहले वाले चैप्टर में कि किस तरीके से क्या होता है कि यदि चाइना ने पाकिस्तान की मदद की तो ऑब्वियस है कि वो उसको अच्छे खासे हथियार देगा, और अभी ड्रोन हमला वगैरह चाइना कर रहा है, ठीक है, वो सॉरी चाइना नहीं, चाइना से लेके कौन कर रहा है, पाकिस्तान कर रहा है। तो पाकिस्तान तो अपनी हरकत से खैर बाज आता नहीं है, ठीक है। तो इससे हमें सतर्क रहना पड़ेगा कि कुछ जो हमारे पड़ोसी मुल्क है जिनसे हमें बहुत खतरा है, उनके रिश्ते किस तरीके से वो समझना पड़ेगा। फिर वो चाहे सामाजिक हो, आपके आर्थिक हो, राजनीतिक हो, धार्मिक हो, किसी भी तरीके के हो, उन सबसे हमें मतलब थोड़ा अलर्ट रहना पड़ता है। देखिए क्वेश्चन बनते कैसे हैं। पहला इसमें जो क्वेश्चन था कि चीन अपने आर्थिक संबंधों एवं सकारात्मक व्यापार अधिशेष को एशिया में संभाव्य सैनिक शक्ति हैसियत को विकसित करने के लिए उपकरणों के रूप में इस्तेमाल कर रहा है, ठीक है। एक बार मैं फिर पढ़ रही हूँ, ये इन्वर्ट डबल इन्वर्टेड कामा में पूरा लिखा गया है ये वाक्य कि जो चीन है अपने आर्थिक संबंधों एक एवं क्या है वो सकारात्मक व्यापार अधिशेष को एशिया में संभाव्य सैनिक शक्ति हैसियत को विकसित करने के लिए उपकरणों के रूप में क्या कर रहा, इस्तेमाल कर रहा, ठीक है। और इस कथन के प्रकाश में उसके पड़ोसी के रूप में भारत पर इसके प्रभाव पर चर्चा कीजिए, ठीक है। अभी जो मैंने बताया कि वो चाइना को अपने हथियार दे रहा है, सॉरी चाइना जो है पाकिस्तान को अपने हथियार दे रहा है, बट उससे हमारे देश में क्या इफेक्ट उसका पड़ने वाला है, या चाइना के पाकिस्तान के साथ, नेपाल के साथ, भूटान के साथ बहुत अच्छे रिश्ते हैं, श्रीलंका के साथ बहुत अच्छे रिश्ते हैं, तो उससे हमारे देश पे इसका इफेक्ट क्या पड़ने वाला है और हमारे देश का क्या है यहाँ पे चाइना के साथ किस तरीके के रिश्ते हैं, कैसा संबंध है। ऐसा नहीं कि भारत भी बिल्कुल इससे अछूता है, भारत के व्यापार चाइना से नहीं चलते हैं। तो ये सारी बातें जो भी रेगुलर होंगे, मुझे सुन रहे होंगे, वो आपकी क्लियर होंगी कि चाइना के साथ भी हमारे इतनी मतलब कुछ भी हो जाए, हमारे जो भी व्यापारिक संबंध है वो चलते ही हैं, ठीक है। क्योंकि ये वहाँ से जो हमारे यहाँ की चीज़ें आ रही हैं या यहाँ की चीज़ें वहाँ जा रही हैं, तो ऑब्वियस है कि जब हमारे पास नहीं है तब हम मंगा रहे हैं, ठीक है। तो उसको तो खैर हमारी दुश्मनी कितनी भी हो जाए, हम ऐसा मतलब बंद वगैरह नहीं कर सकते इतना किसी भी राष्ट्र से, चाइना ही नहीं कोई भी राष्ट्र हो, तो इतना मतलब फिर भी हम एक एकाएक नहीं बंद कर सकते हैं। तो इसका जो क्वेश्चन है आप लोग लिखने की कोशिश कीजिएगा, सही गलत जैसा भी बने। और आप लोगों के पास मैंने एक नंबर बताया था, व्हाट्सअप नंबर, या आप ग्रुप में होंगे तो किसी एडमिन के पास भी आप भेज सकते हैं, ठीक है। तो बिल्कुल वहाँ पे भेज दीजिए, जैसा भी बने आपसे सही गलत, इसमें कोई परेशान होने की बात नहीं है। बस ये क्वेश्चन का मैं दिखाना चाह रही थी कि आप जो पढ़ रहे हो वो सही डायरेक्शन में जा रहे हो या नहीं, ठीक है, कि हमारे किस तरीके से क्या रिलेशंस होते हैं। और अब देखिए क्वेश्चन एक बार फिर पढ़िएगा, बार बार पढ़िएगा जब तक समझ ना आए कि इसका जो व्यापार है, ठीक है, आर्थिक संबंधों एवं सकारात्मक व्यापार अधिशेष को वो क्या कर रहा है कि एशिया में संभाव्य, ठीक है, यहाँ पे सैनिक शक्ति हैसियत को विकसित करने के लिए, यानी कि इन फ्यूचर ये अपनी सैनिक शक्ति को बढ़ाने के लिए ये सारे काम कर रहा है। और इसके बाद हम देखेंगे कि उपकरणों के रूप में इस्तेमाल कर रहा है, और इस कथन में क्या होगा कि उसके पड़ोसी के रूप में भारत पर इसके क्या प्रभाव पड़ेंगे। तो अभी जो मैंने आपको पाक का एग्जाम्पल बताया कि वो दे रहा है, और देखिए इसका ना बहुत मतलब आप कह सकते हैं कि ये जो पॉलिसी है एक ऋण जाल, अभी मई की जो आपकी विजन की मैगजीन आई है तो उसमें आप देखेंगे इंटरनेशनल जो रिलेशन है उसका जो टॉपिक है एक ऋण जाल करके है, ठीक है। चीन का जो ऋण जाल है, थोड़ा मैं यहाँ पे आपको समझा देती हूँ, शायद हो सकता है कि आपको आंसर लिखने में आसानी हो, ठीक है।
चीन क्या करता है, अपने ऋण जाल के तहत इसमें लोगों को फंसाता है। इस वर्ड से ही आपको पता चल रहा है ऋण जाल का मतलब कि वो लोगों को फंसाता है, लॉलीपॉप देता है, क्योंकि आईएमएफ या वर्ल्ड बैंक वगैरह से ऋण लेने के लिए अदर कंट्रियों को क्या होता है, काफ़ी मशक्कत करनी पड़ती है, उसकी शर्तें काफ़ी कठिन होती। हमने भी लिया था ऋण तो हमें भी उसकी एलपीजी को स्वीकार करना पड़ा था, ठीक है। उसकी जो शर्तें होती हैं काफ़ी कठिन होती हैं। चीन क्या करता है, आ, आसानी से आपको ऋण दे देगा, ठीक है। मतलब वो आपके यहाँ आता है, कहता है कि आपको यहाँ ऐसा करना चाहिए, आप इतना पैसा, पैसे की क्या दिक्कत है, आप ले लो हमसे, ठीक है। मतलब वो आपको बता रहा है कि आपको ऐसा करना है, क्योंकि इसका मकसद क्या है, और इतना भारी भरकम योजना आपको बताएगा, इतना बढ़ाए चढ़ाएगा, आप ऋण लेने के लिए क्या होंगे, बिल्कुल एकदम से रेडी हो जाएंगे। रेडी होने के बाद क्या होगा, जैसे पाकिस्तान ने ऋण लिया, पाकिस्तान ने ग्वादर बंदरगाह के लिए ऋण लिया, लेकिन चाइना ने क्या किया, जब पाकिस्तान का उसका टाइम ओवर होने लगा, उसने चौरानवे साल के लिए उसे क्या कर लिया, अपने पट्टे पे ले लिया, ठीक है। अब वो कुछ नहीं कर सकता कि पता नहीं कितनी सरकारें आएंगी जाएंगी। अब पाकिस्तान से सीधे उसने ये ग्वादर बंदरगाह जो था वो ले लिया। अब देखिए इसकी नीति क्या है कि जब वो ग्वादर बंदरगाह ले लिया तो अभी तो हमसे दूर था, अभी पास आ रहा है, ठीक है। उसके बाद अब भारत में इफेक्ट आप देख सकते हैं। उसके बाद श्रीलंका का हम्बनटोटा बंदरगाह के साथ भी यही होता है कि पहले तो उसने कहा कि आप ऋण लीजिए, बिल्कुल हम बहुत अच्छे तरीके से यहाँ व्यापार वगैरह करेंगे, बाद में कह दिया कि वह इसका कोई मतलब ही नहीं है, ठीक है। उन्होंने पैसा भी ले लिया, उसका कोई मतलब नहीं है, चाइना वहाँ पे अब कब्जा करने वाला है कि अब वो जमीन जो है वो हमें दे दो। और ऐसा ये सिर्फ और सिर्फ हमारे पड़ोसी देशों के साथ नहीं कर रहा है, अदर कंट्रियों के साथ जो आपने बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव की बात सुनी होगी तो उसमें भी पाकिस्तान का मतलब चाइना का जो ये ऋण जाल वाली रणनीति है ना, तो उसको भी आप बहुत अच्छे खासे तरीके से समझ सकते हैं, ठीक है। आप मैगजीन पढ़ रहे हैं तो अच्छी बात है, नहीं पढ़ रहे हैं तो पढ़ा करिए, आपको जानकारी थोड़ी एक जगह अच्छी मिल जाती है उससे। ये जो अभी मैंने बताया दो एग्जाम्पल तो आपको पुट करने ही करने हैं। और म्यांमार से रिलेटेड भी एक यांगून बंदरगाह है, तो वहाँ पे भी ऐसे ही उसने कर्ज दिया, और कर्ज देने के बाद क्या करता है कि जब वो कर्ज नहीं पटा पाते हैं तो सीधे सीधे उसका, और ये भी इसकी ना एक बहुत गंदी चाल है कि कर्ज दे तो देता है, लेकिन अब इसमें क्या होता है कि कोई इसकी पॉलिसी नहीं है, भैया कर्ज किस आधार पे दिया, आपको नहीं पता कि आपको ये कर्ज कितना दे रहा है, कैसे दे रहा है, ठीक है। आपने बहुत खुश होके हमने कर्जा ले लिया, ये कह देता, ठीक है। वो होता है ना कि हमारे बिगाड़ने वाले होते हैं, हमसे कहते हैं चलो अरे ले जाओ ले जाओ, क्या दिक्कत है, आप जब देना होगा दे देना। अब जब हम ले जाते हैं दो चार साल बाद वो कहते हैं अरे हमने पैसा इतना दिया था, चुपचाप दे दो हमारा, वरना अपनी इतनी ज़मीन दो या अपना घर दो या ये दो, ठीक है। तो वो तो जो हमें प्यार से दे रहे हैं, चाइना भी यही कर रहा है, ले जाओ ले जाओ ले जाओ, कोई दिक्कत नहीं है, आप आराम से अपना काम करिए, बाद में दे दीजिएगा, जो होगा तो होगा, नहीं होगा तो देखा जाएगा। तो बस वही कर रहा है, और पैसा इतना ज़्यादा दे देता है ना, कोई देश यदि डेवलप ही होता तो तुमसे कर्जा लेने क्यों आता, ठीक है। अब जब उनके पास पैसा है नहीं, ऊपर से वो कर्जा ले रहे हैं, तो गरीबी में आटा गीला जो कहते हैं वही वाली इनकी कहावत यहाँ पे लग रही है। और बांग्लादेश के साथ भी यही किया, चिटगांव नामक एक बंदरगाह है वहाँ पे भी इसने किया। तो ये चार एग्जाम्पल आपको मैंने बता दिया म्यांमार के साथ, ठीक है, जो इसने चाइना ने किया। म्यांमार का कौन सा बंदरगाह था आपका? यंगून, ठीक है, बंदरगाह। पाकिस्तान का ग्वादर बंदरगाह, अभी हाल फिलहाल की मैं घटना बता रही हूँ, चौरानबे वर्ष के लिए लीज पे ले लिया। उसके बाद यहाँ पे श्रीलंका का हम्बनटोटा बंदरगाह, उसके लिए भी अच्छी खासी रकम दिया, अब कह रहा अनुपयोगी है, अब इसे हमें दे दो, ठीक है। उसके बाद आपका बांग्लादेश का चटगांव बंदरगाह, ठीक है। तो इन पे ये क्या कर रहा है, अपनी आर्थिक मदद दे रहा, आर्थिक मदद दे रहा, और जब आप लौटा नहीं रहे तो आप समझ सकते हो कि क्या होगा, ठीक है। तो थोड़ा सा क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आप आंसर लिखिएगा, ये जो कुछ एग्जाम्पल बताए हैं तो उनको ध्यान में रखिएगा। उसके बाद मैंने कुछ और भी बताए थे आपको कि ये अरुणाचल प्रदेश में घुसता आ रहा है किस तरीके से, हमारे जम्मू कश्मीर के आधे पार्ट पे इसने अधिकृत कर लिया था। तो वो सारी चीज़ें भी आपको इस आंसर को लिखते टाइम ध्यान रखना है, ठीक है। सो आई होप कि आप थोड़ा सा ग्राफ बना होगा आपके उसमें हाँ कि आंसर लिखना कैसे है। तो आपको बस लिखना कैसे है कि थोड़ा सा इसका इंट्रो देना है, उसके बाद इस जो भी आपकी बॉडी पार्ट्स है तो चाहे, चाहे तो आप फ्लो चार्ट में बना के लिखें, फ्लो चार्ट यूज करेंगे तो बेटर होगा कि ऐसे ऐसे चाइना की पॉलिसी लिख के ये ये कर देंगे, ठीक है, तो ज़्यादा अच्छा रहता है आपके लिए भी और एग्जामिनर के लिए भी। पैराग्राफ में क्या होता है, आप खुद सोचिए, आपको कोई कॉपी चेक करने के लिए देगा तो आपको क्या लगता है कि ये ऐसे लिखा होगा तो मतलब कौन पढ़े एक घंटा कि ये क्या लिखा क्या लिखा, ठीक है। लेकिन आपने क्या कर दिया ना कि आ, आपने लिखा यहाँ पे चाइना की आर्थिक नीति, ठीक है। अब आर्थिक नीति में आपने लिख दिया ये ऐसे करके, एग्जामिनर को सीधे समझ में आ जाएगा कि पाक का जो ग्वादर बंदरगाह के लिए इसने ऋण दिया, श्रीलंका का जो इसने दिया, उसके बाद यहाँ से दिया, फिर यहाँ से दिया। अब इसमें भारत पर इफेक्ट क्या पड़ने वाला हमने सीधे दर्शा दिया। अब उन्हें एग्जामिनर को सीधे स्पष्ट दिख रहा, ज़्यादा मेहनत करने की जरूरत नहीं कि पाकिस्तान की वो सारी चाइना की आर्थिक नीति के तहत उसने म्यांमार को, बांग्लादेश को या पाकिस्तान को या श्रीलंका को ऐसे ऐसे किया, इतना मतलब बढ़ा चढ़ा के आप पैराग्राफ में लिखें। और जो चीज़ें पैराग्राफ में लिखने लायक है बेशक लिखिए, आप कंक्लूजन वगैरह पैराग्राफ में हम लिखते हैं, कुछ बॉडी पार्ट्स भी पॉइंट वाइज या पैराग्राफ में लिखते हैं, बट कुछ चीज़ें ऐसी होती है जो अभी मैंने इसे बताया कि हर चीज़ें आप उसमें लिखेंगे तो थोड़ा उसका मतलब एग्जामिनर का भी होता है चलो यार हटाओ, मतलब सीधे से निकलते हैं जो भी ये देख लेते हैं, आ, सही है तो सही है, नहीं तो मारते हैं क्रॉस और निकलते हैं। हालांकि ऐसा मतलब इतना <laughs> उससे नहीं चेक करते हैं, थोड़ा इफेक्ट हमारा अच्छा पड़ना चाहिए। मेरा कहने का मतलब ये बोरिंग कॉपी नहीं होनी चाहिए हमारी। तो आप लोग भी ऐसे ही कोशिश कीजिएगा। अब आते हैं अपने चैप्टर पे, आंतरिक सुरक्षा की बात करते हैं, ठीक है।
इसमें क्या है कि अभी पारंपरिक धारणा की ही बात कर रहे थे। बाह्य सुरक्षा का हमने देखा, बाह्य सुरक्षा पे किसी भी राष्ट्र के किसी भी राष्ट्र के साथ संबंध होते हैं और ये क्वेश्चन आप करेंगे ना तो आपको थोड़ा और समझ में आएगा कि क्या कैसे है, ठीक है। तो इसमें क्या हुआ, अब आंतरिक सुरक्षा की भी बात कर ही लेते हैं, क्या कैसे होगा। इतनी यहाँ पे बात पढ़ने के बाद आपके जहन में यहाँ पे ये सवाल जरूर कौंधा होगा कि क्या सुरक्षा आंतरिक शांति और कानून व्यवस्था पर निर्भर नहीं करती है, यानी कि जो सुरक्षा है वो आंतरिक शांति और कानून व्यवस्था पर निर्भर करती है या नहीं, ठीक है। ये क्वेश्चन आपके माइंड में आना चाहिए। अभी हमने सुरक्षा की डेफिनेशन अच्छे तरीके से अभी डिफाइन नहीं कर पाए हैं, ठीक है, अभी उस तक पहुँच रहे हैं इन सब के एग्जाम्पल के बाद। अब इसमें क्या हुआ है कि अगर किसी देश के भीतर रक्तपात हो या रक्त यानी कि रक्तपात हो रहा, खून खराबा हो रहा है अथवा होने की आशंका हो, तो वह देश सुरक्षित कैसे हो सकता है और यह बाहर के हमलों से निपटने की तैयारी कैसे करेगा जबकि खुद अपनी सीमा के भीतर सुरक्षित नहीं है। तो ये भी बात बिल्कुल तय है कि हम तो कहते हैं कि हमें बाहरी राष्ट्रों से खर सॉरी वहाँ पे हमें क्या है थोड़ा संकट है, लेकिन हम क्या कर रहे हैं, हम खुद ही घर के ही अपने झगड़े पे से नहीं निपट पा रहे हैं, पड़ोसी तो फायदा उठाएगा ही, क्योंकि हम घर में ही एकता नहीं है, घर पे ही लड़ते झगड़ते रहते हैं। इसमें यही बता रहा है कि जब हम अपने अंदर ही खून खराबा कर रहे हैं तो बाहर हम कैसे तैयारी कर सकते हैं बाहर के युद्धों की, कि बाहर से यदि कुछ युद्ध वगैरह होने वाले हैं तो हम उसका क्या करेंगे, कैसे करेंगे, तो उसके लिए सारी व्यवस्थाएं हैं। अभी पूरा सिस्टम समझते हैं क्या होता है, ठीक है। इसमें क्या हुआ है कि इसी कारण सुरक्षा की परंपरागत धारणा की जो जरूरी रिश्ता अंदरूनी सुरक्षा से भी आपको देखने को मिलेगा। और दूसरे विश्व युद्ध के बाद से क्या हुआ है कि इस पहलू पर ज़्यादा जोर नहीं दिया गया, तो इसका कारण यही था कि दुनिया के अधिकांश ताकतवर देश अपनी अंदरूनी सुरक्षा के प्रति कमोवेश आश्वस्त थे। यानी कि द्वितीय विश्व युद्ध के बाद जो मतलब फिर से विश्व युद्ध होने तक की स्थितियां आ गई थी, वही कारण था कि हम अपने अंदर के लोगों को ही खुश नहीं कर पा रहे थे, ठीक है। और ये सोचते भी नहीं थे, हम दूर दूर पे भटक रहे थे आ, कि ये करना वो करना ऐसा वैसा वैसा, वो होता ना कि हम अपना विकास नहीं कर रहे हैं और हम दूसरों को मतलब लगे हैं कि आप ऐसा कर लो, आप वैसा कर लो, आपको ये करना चाहिए था, वो करना चाहिए था, लेकिन खुद के अंदर हम झांक के अभी देख नहीं रहे हैं कि एग्जैक्टली में अभी हम कहाँ पे हैं, कि हमें क्या करना चाहिए, खुद पे तो सुधार कर ले थोड़ा सा, उसके बाद हम बाहर जाएं तो बेहतर है। चाइना की पॉलिसी आपने पढ़ा था कि चाइना ने सब कुछ रिश्ते नाते छोड़ दिए, हम खुद ही अपने अंदर ही रहेंगे, हमें किसी से मतलब नहीं, ना आयात ना निर्यात कुछ नहीं, आप यहीं प्रोडक्ट बनाओ, यहीं इस्तेमाल करो, यहीं उसका जो भी है ख़त्म करो, सब कुछ यहीं पे कर दो, ठीक है। लेकिन बाद में फिर उसे लगा, जब वो अच्छे तरीके से ये था कि थोड़ा स्टेबल हो चुका था, अब लगा कि थोड़ा हमें विदेशी मुद्रा चाहिए। अब उसके बाद उसके आज वर्तमान समय में आर्थिक स्थिति में विदेशी मुद्रा सबसे ज़्यादा उसके पास है। तो ये धीरे धीरे हमारा प्रोसेस होता है, लेकिन अदर कंट्रियों ने क्या किया कि हमें तो कोई मतलब ही नहीं है, हम दूसरों पे टांग ज़्यादा अड़ाते हैं, ठीक है।
अब क्या हुआ कि हमने पहले कहा था कि संदर्भ और स्थिति को नज़र रखना जरूरी है और आंतरिक सुरक्षा ऐतिहासिक रूप से सरकारों का सरोकार बनी चली आ रही थी, लेकिन दूसरे विश्व युद्ध के बाद ऐसे हालात और संदर्भ सामने आए कि आंतरिक सुरक्षा पहले की तुलना में कहीं कम महत्व की चीज़ बन गई है। और सन 1945 के बाद ऐसा जान पड़ता है कि संयुक्त राज्य अमेरिका और सोवियत संघ अपनी सीमा के अंदर क्या करने लगे, यहाँ पे एकीकृत और शांति, ठीक है, कौन कौन से, सोवियत संघ और अमेरिका शांति संपन्न है। अधिकांश यूरोपीय देशों, खासकर ताकतवर पश्चिमी मुल्कों के सामने अपनी सीमा के भीतर बसे समुदायों अथवा वर्गों से कोई गंभीर खतरा नहीं था और इस कारण इन देशों ने अपना ध्यान सीमा पार के खतरों पर केंद्रित किया है। तो ये देखिए कि इनको क्या लगता था कि हम अपने अंदर बहुत अच्छे से शांति से रह रहे। सोवियत संघ के विघटन का आपको कारण आपने बहुत अच्छे तरीके से देखा कि क्या था, वहाँ की जनता ही संतुष्ट नहीं थी, तो विघटन तो होना ही था ना कि हमने पहले जो पूर्वी यूरोप वाले या ये यूरोप वाले पार्ट का इधर जो मिले थे ना जाके, ये इधर पूर्वी यूरोप वाले, पश्चिमी तो इधर आके मिल गए थे अमेरिका में। अब ये जब यहाँ पे मिलते हैं तो वजह क्या थी कि एक तो इनको कुछ कुछ ज़बरदस्ती मिला गया था, दूसरी ये लेकिन यहाँ पे बहुत अच्छे तरीके से डेवलप हो रहे थे, ठीक है, लेकिन इन पे तो ये अपना पेट भी नहीं भर पा रहे थे। अब इनको जब यहाँ की, इनको यहाँ की बात पता चली तो बवाल तो मचना ही था और आंतरिक अशांति हुई और उसके बाद से फिर ये सारी घटनाएँ हुई थी और, और भी कई सारे रीजन थे, लेकिन उन रीजनों में से एक आंतरिक अशांति का भी था, ठीक है। अब इनमें क्या था कि इनको लगता था कि हमारे यहाँ बहुत अच्छा शांति चल रही है तो हम सीमा पार के देशों पर और क्या करेंगे, बात करेंगे, वहाँ को हम देखेंगे क्या कैसे है। क्या होता है कि इन देशों के सामने बाहरी खतरे क्या थे, यहाँ पर फिर हमें संदर्भ और स्थिति पर ध्यान देना होगा और हम इस बात को जानने मतलब जानते हैं कि दूसरे विश्व युद्ध के बाद शीत युद्ध का दौर चला और इस दौर में संयुक्त राष्ट्र अमेरिका के नेतृत्व वाली पश्चिमी गुट तथा सोवियत संघ की अगुवाई वाला जो साम्यवादी गुट एक दूसरे के आमने सामने थे, ठीक है। अब ये पश्चिमी गुट और साम्यवादी गुट का मतलब आपको पता है, रसिया अभी भी साम्यवादी राष्ट्र है, ठीक है। तो यहाँ पे जो इन गुटों की बात की जा रही है, ये दोनों शीत युद्ध में होते होते युद्ध रह गया, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हुआ, बहुत मतलब भीषण स्थिति बन चुकी थी कि होना ही है, दोनों ही अपने आप में तीस मार खा बने हुए थे, कोई भी कम नहीं था। लेकिन अब बात यहाँ पे आ खड़ी हुई कि सबसे बड़ी बात यह है कि दोनों गुटों को अपने ऊपर एक दूसरे के सैन्य हमले का भय था और इसके अतिरिक्त कुछ यूरोपीय देशों को अपने उपनिवेशों में उपनिवेशीकृत जनता से खून खराबे की चिंता सता रही थी। अभी क्या है कि ये लोग आज़ादी चाहते थे। इस सिलसिले में हम याद करें कि 1950 के दशक में क्या हुआ था कि फ्रांस को वियतनाम अथवा सन 1950 और 60 के दशक में ब्रिटेन को केन्या से जूझना पड़ा था, ठीक है। तो सिर्फ और सिर्फ इधर उधर का ये जो चल ही रहा था, बड़े बड़े राष्ट्रों का तो आपस में चल ही रहा था। वियतनाम के साथ भी कुछ ऐसा ही घटना हुआ, फ्रांस और वियतनाम ये दोनों ही मतलब जुर्स भिड़ते हैं, ठीक है, शांति होती नहीं है इनको भी, ठीक। अब उसके बाद क्या होता है, ब्रिटेन है, केन्या है। अब देखिए ब्रिटेन जो है कहाँ का, यूरोप की एक कंट्री है, केन्या कहाँ की है? आप एटलस खोलिए, देखिए मैं कई बार बोल चुकी हूँ, अब तक तो आपको सारे वर्ल्ड मैप के जितने भी जगह हैं ये याद हो जाने चाहिए, ठीक है। तो इसमें जो ब्रिटेन है आपके यूरोप महाद्वीप की एक कंट्री है। उसके बाद आपका यहाँ पे आता है केन्या, ये आपका अफ्रीका का है, ठीक है। अब इनमें देखिए कि कैसे टकराव बन रहा है, ये कहाँ कहाँ मतलब कुछ समझ में इनका मैटर आ नहीं रहा, ठीक है। उसके बाद क्या होता है कि उपनिवेशों ने क्या किया कि 1940 के दशक के उत्तरार्ध से आज़ाद होना शुरू किया और उसके सुरक उनके सुरक्षा सरोकार अक्सर यूरोपीय ताकतों के समान ही थे और कुछ नव स्वतंत्र देश यानी कि यूरोपीय ताकतों के समान शीत युद्धकालीन गुटों में एक ना एक के सदस्य बन गए और ऐसे में इन देशों को जोर पकड़ने मतलब पकड़ते शीत युद्ध की जो चिंता करनी थी। और दूसरे खेमे में क्या था कि जाने वाले अपने पड़ोसी देश अथवा दूसरे गुट के नेता जो थे संयुक्त राज्य अमेरिका एवं सोवियत संघ ने क्या किया कि इनसे दुश्मनी ठाननी थी और या कि आप बात करो कि अमेरिका अथवा सोवियत संघ के किसी साथी देश से, से वैर मेल मतलब मोलना था। और दूसरे विश्व युद्ध के बाद से क्या था कि जीते मतलब जीतने जितने भी युद्ध हुए उनमें से एक तिहाई जो भी युद्ध थे आपके द्वितीय विश्व युद्ध के बाद जो युद्ध हुए तो क्या था कि युद्धों के लिए शीत युद्ध जिम्मेदार था। कौन सा युद्ध? शीत युद्ध में सिर्फ अमेरिका और सोवियत संघ थोड़ी ना भिड़े थे, उसमें तो कई राष्ट्र शामिल थे। सोवियत संघ कैसे कहते हैं आपको पता होना चाहिए, कई बार मैं बता चुकी हूँ, ठीक है। अब तो आपको बिल्कुल ये रट गए होगे कि सोवियत संघ था। सोवियत संघ में सिर्फ एक राष्ट्र नहीं था कि रशिया शामिल था, वो तो उत्तराधिकार के रूप में बाद में वो सामने आता है। कई सारे यूरोपीय देश भी शामिल थे और एशिया के देश भी शामिल थे, ठीक है। उसके बाद जो अमेरिका था, अमेरिका में कई सारे यूरोपीय देशों के साथ साथ अमेरिका के भी देश शामिल थे और भी अमेरिका के आसपास की कंट्रियां शामिल थी, वो सारे शामिल थे, ठीक है। अब इनके बीच जो भी था, अब इनके आस पड़ोस वाले देशों का भी खून खौल रहा था और शीत युद्ध तो चल ही रहा था। लोग क्या कर रहे थे, इसीलिए तो बात की जा रही थी शीत युद्ध के थर्ड वर्ल्ड वार का रूप न धारण कर ले, और यही मतलब लोगों को डर था, सारे पूरे विश्व को डर था कि कहीं फिर से वही सिचुएशन ना बन जाए। अब देखिए फ्रांस का और केन्या का वहां पे झगड़ा हो रहा है, तो आप समझ सकते हो कि इन सब में मतलब अपना छोड़ के, घर छोड़ के दूसरे का घर मतलब उजाड़ने में चल दिए ये लोग कि अपना बसा लेते पहले, दूसरों को बाद में करते, लेकिन नहीं मतलब ठीक है उन पे जो भी चल रहा है। तो इसको आप देखिए कि सबसे मेजर जो यहाँ पे जिम्मेदार था ना इन सब के लिए वो शीत युद्ध ही था। ज़्यादा वन थर्ड जो युद्ध हुए उनके लिए जिम्मेदार आपको दिखाई देगा शीत युद्ध, और इनमें से अधिकांश युद्ध तीसरी दुनिया में हुए हैं। और जिस तरह विदा होती औपनिवेशिक ताकतों को उपनिवेशों में खून खराबे का भय सता रहा था, उसी तरह आज़ादी के बाद कुछ उपनिवेशित मुल्कों का डर था कि उनके यूरोपीय औपनिवेशिक शासन कहीं उन पर हमला ना बोल दे। और ऐसे में क्या हुआ कि इन मुल्कों को एक साम्राज्यवादी युद्ध से अपनी रक्षा के लिए तैयारी करनी पड़ी थी, ठीक है। अब क्या हुआ यहाँ पे कि जो राष्ट्र स्वतंत्र हो चुके थे उन्हें भी डर था कि कहीं फिर से हमारे ऊपर हमला ना हो जाए, क्योंकि शीत युद्ध जो तीसरा वर्ल्ड वार बनता ना, तो उसमें से आप समझ सकते हो कि फिर सिचुएशन मतलब हाथ से निकलने वाली थी, बहुत ही गड़बड़ होने वाला था। सबको ये भय सता रहा था कि जस्ट अभी अभी हम आज़ाद हो रहे हैं, कुछ आज़ाद होने के लिए अग्रसर हो रहे थे। अब 1945 में हमारे इंडिया की आप सिचुएशन ले लो, क्या था, हम बढ़ रहे थे आज़ादी की ओर, ठीक है, लेकिन फिर भी बहुत साल पीछे फिर हम चले जाते कि 1945 तक जब हम अभी दो साल बाद ही हम आज़ाद होते हैं, लेकिन मान के चलिए कि ये घटना हो जाती और फिर से इसका असर हमारे ऊपर भी बहुत बुरा पड़ने वाला था, ठीक है। सिर्फ हम यहाँ पे छोड़ते नहीं कि यहाँ पे बहुत मतलब वो था, क्योंकि ब्रिटेन भी युद्ध में शामिल होता और उसके बाद ब्रिटेन का यहाँ पे पावर चल रहा था। आप सोच सकते किस तरीके से मतलब घटना होने वाली थी। एशिया और अफ्रीका के नौ स्वतंत्र देशों के सामने खड़ी सुरक्षा की चुनौतियाँ जो थी यूरोपीय देशों के मुकाबले दो मायनों में आप कह सकते हो कि थोड़ा अच्छी थी। वो कौन-कौन से थे? तो एक तो था कि इन देशों को अपने पड़ोसी देश से सैन्य हमले की आशंका थी। अब क्या थी कि अ, अच्छी या नहीं कह सकते आप यहाँ पे, मतलब ज़्यादा ये था कि थोड़ा उनको दिक्कत थी। और किस तरीके से थी कि एक तो अपने ही देशों से उन्हें खतरा था, ठीक है। पहले तो खैर वो देश वगैरह का तो आप छोड़ ही दीजिए कि भारत ये वो, मतलब भारत भी ना, भारत का मन होता था तो कुछ देसी रियासतें वगैरह जाती थी, वो तो यूरो मतलब यूरोपीय कंट्रियाँ यहाँ पे आती हैं तो कुछ तो मतलब आधा अपने बस में कर लेती हैं, तो ठीक है कि इतना आधा पार्ट हमारा है जो ब्रिटिश औपनिवेशिक वाले राष्ट्र बन चुके थे। बाकी आप देखते हो कि कितने मतलब छोटी छोटी देसी रियासतें थी, जब हमारा भारत आज़ाद हुआ उस टाइम पे पाँच सौ बावन रियासतें थी, ठीक है। अब पाकिस्तान में जाने के बाद हमारे पास पाँच सौ बावन रियासतें बची थी, तो सोच सकते हैं आप कि मतलब क्या सिचुएशन रही होगी। भारत में तो वैसे नहीं तो सब अपने अपने मालिक के मन के राजा थे। अब इनमें क्या हुआ कि यहाँ पे इनको भी ये डर था, एशिया और अफ्रीका की हम बात कर रहे हैं, ठीक है।
कि इन देशों के जो भी पड़ोसी देश से सैन्य हमले की आशंका थी। दूसरा क्या था कि इन्हें अंदरूनी सैन्य संघर्ष की भी चिंता करनी थी। अब यहाँ पे हम बहुत अच्छे खासे तरीके से जूझ रहे थे। ब्रिटेन वाले या हम कहें कि यूरोप वाले व्यक्ति जो हैं वो कोई भी ऐसा राष्ट्र नहीं बचा जिसे उन्होंने छोड़ा हो, क्योंकि उनका ये अभियान ही चला था कि हमें हर राष्ट्र में जाना है। पहले ये नहीं था कि हमें वहाँ पे शासन करना, लेकिन देखें कि पब्लिक यहाँ की बेवकूफ़ है, हम यहाँ पे शासन कर लेंगे और करने लगते हैं। देखिए दक्षिण अफ्रीका का भी हम लोग देखे थे, अभी कुछ ही साल पहले हुआ उसका क्या आज़ाद हुआ वो, तो वहाँ भी हम लोग देखे थे कि मतलब इनका क्या है कि वो खुद ही वहाँ पे आके बहुत बहुसंख्यक बन जाते हैं और उनको कहते हैं कि भैया ये काले हैं, ऐसे ऐसे हैं, इनको हटाओ भगाओ, तो ये सिचुएशन बन जाती है। हमारे देश में भी आए तो थोड़ा अच्छा अच्छा काम किए, गोरे तो है ही है, अब रंग थोड़ा देखने में लोगों को इफेक्ट कर ही जाता है। अब क्या हुआ कि लोगों को लगा कि वाह यार ये तो हम, हम अपनी धरती पे तो ऐसे इंसान कभी देखे नहीं है और धरती के बाहर यहाँ से कभी गए नहीं थे। उन्हें लगा बहुत अच्छे, ये तो भगवान ने ही भेजा होगा, पक्का बना के भगवान ने भेजा होगा इनको, इनकी तो पूजा करनी चाहिए, चरणामृत मिल जाए तो पी लेना चाहिए। अब हमारी मेंटेलिटी तो ये बन चुकी थी, हमारे पास एजुकेशन भी नहीं था, उनको उन्होंने इसका फ़ायदा उठाया। हर जगह पे यही सिचुएशन थी। आपको क्या लगता है कि अमेरिका बहुत डेवलप था पहले से ही? ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। अमेरिका से डेवलप तो हम थे, भारतीय वाले थे। तो इसमें क्या हुआ ना कि यहाँ पे देखेंगे जब कि सिचुएशन कैसे बनी, इन्होंने फ़ायदा बस अपना व्यापारिक यानी कि आर्थिक स्थितियाँ बढ़ाना चाह रहे थे कि हम जगह जगह जाके जहाँ जहाँ से भी कुछ मिनरल्स मिल रहे हैं, खनिज मिल रहे हैं, जहाँ से जो भी चीज़ें मिल रही है, कहीं से कपड़े बनाने की सामान मिल रहा है, रॉ मटेरियल्स मिल रहा है, कहीं से हमें सोना चांदी मिल रहा है, हम वो सब ला के अपने यहाँ पे अपना अच्छा खासा तरीके से उपयोग करेंगे, ठीक है। लेकिन इनको तो भाई साहब मतलब अच्छी खासी मतलब ये फ़ायदा मिल गया कि नहीं नहीं हम तो जब चाहे जिसे चाहे जहाँ पे चाहे अपने शासन व्यवस्था भी चला सकते हैं और ये चलाने लगते हैं। और हम लोग क्या बहुत आसानी से धीरे धीरे मुस्कुरा मुस्कुरा के हमको फंसाते हैं और हम लोग फंसते फंसते बाद में समझ में आता कि भैया हम तो हम तो घर से ही अपने निकाल दिए गए हैं, हमारा ही घर नहीं, हम दूसरों के गुलाम बने बैठे हैं। तो वो बाद में हमें पता चल पाता है कि इन्होंने क्या क्या हमारे साथ कर दिया, ठीक है। तो सिर्फ हमारे साथ नहीं किया था, पूरे वर्ल्ड में ही इनका ये एजेंडा ही चला था कि हम ऐसा ऐसा करेंगे, ठीक है। स्टार्टिंग में कुछ और था, लेकिन बाद में लोगों की कमजोरियां पकड़ के कुछ और ही कर लिए, और इतने होशियार तो थे ही। तो इनमें से क्या हुआ कि हमारे देश में जो था कि हमें बाहर से तो था, हमारे अंदर भी संघर्ष थे और देशों के सीमा पार से खतरा तो था ही, और ख़ासकर क्या था पड़ोसी देशों से, और साथ ही भीतर से भी खतरे की आशंका थी। और अनेक जो भी नौ स्वतंत्र राष्ट्र थे ना, तो देश के संयुक्त राज्य अमेरिका या सोवियत संघ अथवा औपनिवेशिक ताकतों से कहीं ज़्यादा अपने पड़ोसी देशों से वो आशंकित रहते थे।
और क्या होता था कि इनके बीच सीमा रेखा और भू क्षेत्र अथवा आबादी पर नियंत्रण को लेकर या एक एक करके सभी सवालों पर झगड़े हुए। देखिए, पहले ऐसा कुछ नहीं था कि अभी पहले जो था ना, आप अखंड भारत का जो मैप देखेंगे तो अखंड भारत के मैप में ना यहाँ से पूरा ये आपका बना मिलेगा, जो अभी हम लोग क्या करते हैं, पाकिस्तान अलग करते हैं, ठीक है, ये बना मिलेगा, ये पूरा जम्मू कश्मीर वाला पार्ट मिलेगा आपको। और उसके बाद यहाँ से जैसे मान लीजिए जम्मू कश्मीर वाला पार्ट हो गया, ठीक है, इधर से आएंगे आप तो ये यहाँ से ये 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 पूरा यहाँ से ये म्यांमार वगैरह का जो पार्ट था, ठीक है, म्यांमार का हो गया पूरा, बांग्लादेश हो गया, यहाँ ये पूरा सब कुछ ना अपना था, कुछ भी यहाँ पे अलग नहीं था, पूरा अखंड भारत ऐसे था यहाँ पे। लेकिन इसमें क्या हुआ, और उस टाइम पे 1945 में कुछ भी अलग नहीं हुआ था। म्यांमार भी भारत से अलग होता है, बांग्लादेश, पाकिस्तान, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें मतलब फिर डिवाइड होती हैं, बाद में ये राष्ट्र बनते हैं। तो इसमें से क्या होता है कि यहाँ पे ये मत समझिएगा कि पड़ोसी देश का मतलब पाकिस्तान उस टाइम पे था, चाइना था, या ये वो, इनसे खतरा था। चाइना से हमारा कोई मतलब नहीं था, लेना देना नहीं था। यहाँ की जो रियासतें थी ना, तो हम अंदर ही लड़ रहे थे। अब रियासतों में देखिए, कुछ अंग्रेजों का शासन दे रही थी, एमपी की तो आधे से अधिक रियासतें जो है उन्होंने अंग्रेजों का साथ दिया। तो इसमें से क्या हो रहा था, सब कुछ अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई, कई सारे युद्ध हुए, आपस में ही लोग लड़ रहे हैं, भिड़ रहे हैं। लोगों को पता चला कि अब हमें आज़ादी चाहिए। कुछ लोग अब हमें जब आज़ादी चाहिए तो हम हिंदू मुस्लिम में लड़ रहे हैं। मतलब एक तरफ तो हम लड़ रहे हैं अंग्रेजों को भगाने के लिए, दूसरी तरफ हम लड़ रहे हैं भैया साथ साथ हमको भी निपटाते चलो, हम हिंदू हैं आप मुस्लिम हो, इस आधार पे हमारा डिवाइडेशन करो, हमारा घर भी बिखर रहा है और हम तो पूरे तरीके से निचोड़ लिए ही गए। तो दोनों मतलब ये सिचुएशन चल रही थी हम लोगों के बीच में। अब क्या होता है, ये पूरे विश्व वैश्विक घटना की बात हो रही, ठीक है, मैं आप इंडिया की हिस्ट्री पढ़े होंगे इसलिए इंडिया का ही एग्जाम्पल लेके आपको समझाने की कोशिश कर रही हूँ। अब क्या हुआ यहाँ पे कि जो आपके है यहाँ पे सीमा रेखा और भू क्षेत्र अथवा आबादी पर नियंत्रण को लेकर एक एक करके क्या हुआ कि सभी सवालों पर झगड़े हुए। अलग राष्ट्र बनाने पर तुले अंदर के अलगाववादी आंदोलनों से भी इन देशों को क्या हुआ, खतरा था अलग राष्ट्र। जैसे भारत में ही अब पाकिस्तान की मांग उठ गई थी, ठीक है, तो यहाँ से अब अलग राष्ट्र बनाने की मांग तो शुरू हो गई। अब कुछ असम वाले कह रहे हैं भैया हमें अलग देश बना दो। सिक्किम जो था ना, आपको पता होना चाहिए कि सिक्किम एक अलग देश था। क्या था वो? एक अलग देश था। उसके बाद क्या हुआ कि उसे एक संधि के द्वारा भारत में शामिल कर लिया गया, क्योंकि चाइना उस पर आए दिन हमला बोल रहा था, बेचारा अल्पसंख्यक था। अब यहाँ पे था कि भैया हम चुटकू से कहीं निपट ना जाए, तो अच्छा है कि हम चाइना में यहाँ भारत पे ही मिल जाते हैं, ठीक है। तो पहले एक तो उसमें क्या हुआ, पैंतीसवां संविधान संशोधन हुआ था, जिसके तहत क्या हुआ कि एक ऐसा रहता है कि ठीक है हम सम राज्य की तरह रहेंगे तो अब पहले हम देखेंगे कि क्या यहाँ पे हम यदि शामिल होते हैं तो हमारी पब्लिक को अच्छी वही सुविधाएँ मिलती हैं या नहीं मिलती हैं। तो पहले एक ट्रायल के रूप में वो आता है, फिर छत्तीसवें संविधान संशोधन के द्वारा वो पूरी तरीके से हमारे भारत में मिल जाता है, ठीक है। और आज एक हमारा वो अभिन्न हिस्सा बन चुका है, सिक्किम जो है हमारा एक क्या बन चुका है, राज्य बन चुका है। और अच्छे तरीके से ना तो सिक्किम वालों को कोई दिक्कत है, ना तो हम लोगों को दिक्कत है, बखूबी उनके साथ हमारे रिश्ते बहुत अच्छे हैं, ठीक है। लेकिन पहले वो क्या था, एक देश था। तो देखिए ऐसे उसमें बटे हुए थे। अब इनमें अलग-अलग राष्ट्रों को लेके मांग चल रही थी। अभी जब हमारा ही देश स्वतंत्र हुआ तो कुछ रियासतें जम्मू कश्मीर भी जिनमें शामिल था और जूनागढ़ था और हैदराबाद था, ठीक है। मैं एक दिन बता रही थी, उसमें से मुझे मिस्टेक हो गई थी, लेकिन तीन देशी रियासतें थी जो कि इसमें से भी स्वतंत्र रहने का फैसला ले ली थी। तो एक तो था जम्मू कश्मीर, ठीक है, दूसरा था आपका जूनागढ़ और तीसरा था आपका हैदराबाद। तो इन सबको मिलाया कैसे गया था? जो जूनागढ़ था ना, उसे क्या किया गया, जनमत संग्रह से मिला लिया गया था भारत में। जनमत संग्रह कराया गया, सरदार वल्लभ भाई पटेल को ये जिम्मेदारी दी गई थी कि आपको इनको मिलाना, इन्होंने मिला लिया। उसके बाद जो हैदराबाद था ना, हैदराबाद में भी कुछ मतलब यहाँ पे थोड़ा बवाल मचा रहे थे, तो इन्होंने क्या किया कि सैनिक सहायता से पुलिस बल के द्वारा क्या कर दिया, यहाँ पे इनको मिला लिया। जब ये बात नहीं बनी तो कहा कि अब बीच में कहाँ से अलग देश बनेगा यार, मतलब हमारा हैदराबाद यहाँ पे, आंध्र प्रदेश, ठीक है, ये दक्षिण भारत के आंध्र प्रदेश है, यहाँ तेलंगाना, यहाँ हैदराबाद, अब ये बीच में कहाँ से राज्य बन जाएगा, कहाँ से एक देश बन जाएगा। तो इसमें से क्या किया गया, ये भी एक खतरा ही था ना कि यहाँ से फिर चारों तरफ से मतलब इतना हिस्सा हम कैसे छोड़ सकते थे, तो इनको पुलिस बल के द्वारा मिला लिया गया। अब बचा जम्मू कश्मीर, जम्मू कश्मीर को भी विलय पत्र के द्वारा मिलाया गया, लेकिन फिर भी उसमें थोड़ा बवाल था, अब शांति हो गई है, ठीक है। हालांकि शांति तो नहीं हुई, बट ये कह सकते हो कि अब वो हमारा अंग बन चुका है, अब अच्छे तरीके से वो पूरा हो चुका है। अब इसमें क्या हुआ है, और इसका जो केंद्र शासित बनाने का भी रीजन है बहुत बड़ा, कभी अभी चैप्टर में आगे आएगी कोई बात तो समझाएंगे। इसमें क्या हुआ कि अब देखिए यहाँ पे अलगाववादी आंदोलनों से भी देशों को क्या था, खतरा था। अब क्या हुआ कि कोई पड़ोसी मुल्क ऐसे अलगाववादी आंदोलन को हवा दे अथवा इस उसकी सहायता कर दे तो पड़ोसी देशों के बीच तनाव की स्थिति बनती थी। और विश्व के सशस्त्र संघर्षों में क्या हुआ, 95% जो था अब आंतरिक युद्ध के अंतर्गत है। और सन 1946 से इक्यानवे के बीच गृह युद्धों की संख्या से दोगुनी में वृद्धि हो गई थी। 1946 से इक्यानवे के बीच में क्या हुई थी, गृह युद्ध की संख्या दोगुनी हो चली थी, यानी कि घर के अंदर ही युद्ध हो रहे थे, देश के अंदर ही युद्ध हो रहे थे, बाहर तो आप छोड़िए, लड़ने की बात ही छोड़ दीजिए। जो पहले 200 वर्षों से लंबी छलांग है। और इस तरह से क्या हुआ कि पड़ोसी देशों से युद्ध और आंतरिक संघर्ष नौ स्वतंत्र देशों के सामने सुरक्षा की सबसे बड़ी क्या बन गई, चुनौती बन जाती है।
ये क्या होती है, सुरक्षा की आपको देखने को मिलेगी सबसे बड़ी यहाँ पे चुनौती बनकर उभरती है। और सुरक्षा के जो पारंपरिक तरीके हैं, अब इनमें आते हैं हम लोग, इसको देखते हैं कि किस तरीके से है। अभी आप थोड़ा से डिटेल समझ चुके हैं कि कैसे हम आपस में भी लड़ रहे थे, बाहर भी लड़ रहे थे, आंतरिक सुरक्षा, बाह्य सुरक्षा। अब आता है इसके जो पारंपरिक तरीके में ही अभी देखेंगे कि सुरक्षा के परंपरागत धारणा में स्वीकार किया जाता है कि हिंसा का इस्तेमाल यथासंभव सीमित होना चाहिए। यानी कि सुरक्षा की जो परंपरागत धारणा है उसमें हमने क्या पढ़ा, आंतरिक और बाह्य, ठीक है, उसी के बारे में भी पूरे ये दोनों ही पार्ट समझ रहे थे। तो इसमें से क्या बताया जा रहा है कि स्वीकार किया जाता है कि हिंसा का इस्तेमाल यथासंभव सीमित होना चाहिए। युद्ध के लक्ष्य और साधन दोनों से इसका संबंध है। न्याय युद्ध की यूरोपीय परंपरा का ही एक पूर्व मतलब यह पूर्ववर्ती विस्तार है कि आज लगभग पूरा विश्व मानता है कि किसी देश को युद्ध जो है उचित कारणों यानी कि आत्मरक्षा अथवा दूसरों को जनसंहार से बचाने या बचाने के लिए ही करना चाहिए। तो ये क्या था, इनका जो अब मानना हो गया था यूरोपीय देशों के चलते ही कि हमें आत्मरक्षा, सेल्फ डिफेंस, या कि हम बात करें कि दूसरों को जनसंहार से बचाने के लिए हम क्या करेंगे कि यहाँ पे बात कर सकते हैं। और इस दृष्टिकोण के अनुसार किसी युद्ध में युद्ध साधनों का सीमित इस्तेमाल होना चाहिए। जब इतनी ही बात है ना तो आप इस्तेमाल भी जो हथियार कर रहे हो उसे सीमित तरीके से करो, ठीक है। दोनों पक्षों को ऐसा करना चाहिए। युद्धरत सेना को चाहिए कि वह संघर्ष विमुख शत्रु, निहत्थे व्यक्ति अथवा आत्मसमर्पण करने वाले शत्रु को ना मारे। और ये बिल्कुल आप देख सकते हो कि ये आज भी फॉलो होता है। यदि यहाँ पे कोई भी संघर्षरत व्यक्ति है और वो क्या है आपका, भले ही वो शत्रु हो, यदि वो निहत्था हो गया है तो आप उसे नहीं मार सकते हो। निहत्था का मतलब उसके पास अब आपके प्रत्युत्तर के लिए कोई भी हथियार नहीं बचे हैं तो उससे आप उस पर वार नहीं करोगे। दूसरी बात कि आत्मसमर्पण कर देने वाला व्यक्ति जो अपने आप को सरेंडर कर देता है, आप उस पर कोई वार नहीं करेंगे। मैंने कल आपको पाकिस्तान के एग्जाम्पल दिया था कि पाकिस्तान की सेनाओं ने आत्मसमर्पण कर दिया। आत्मसमर्पण करने के बाद कि भैया अब हमें युद्ध नहीं लड़ना, तो अब आप ये नहीं करोगे कि आप उन्हें मार दोगे, ठीक है। उन्होंने आत्मसमर्पण कर दिया, आपके पास आ गए, आप चाहो तो एक एक को टपका दो, ऐसा नहीं है। वो उनकी जीवन की रक्षा करना फिर आपकी नैतिक जिम्मेदारी बन जाती है। और यदि वो निहत्थे हैं, अभी जो अभिनंदन वर्धमान सर थे, जब पाकिस्तान में वो पहुँच जाते हैं तो आपने देखा था आए दिन वो टीवी में दिखा रहा था, ठीक है। तो इसमें देखा था आपने कि उनको जो भी वो ठीक है कि थोड़ा बहुत टार्चर वगैरह यदि किए हो, उनकी मतलब खून में है तो वो करेंगे पाकिस्तानी, ठीक है। लेकिन ऐसा कुछ नहीं, तो उनका बखूबी अच्छे से जो भी था खातिरदारी किए और उसके बाद ये नहीं था कि हमारा शत्रु मिल गया है हम वहीं पे मार देंगे, क्योंकि जिंदा शत्रु पकड़ा गया था, आपकी हिम्मत नहीं है युद्ध के रूल के अकॉर्डिंग कि आप उसे क्या करो, पकड़ के मारो। और यहाँ पे युद्ध ही चल रहा था हमारा, ठीक है, जो ऑपरेशन चल रहा था उसी के तहत वो उधर चले गए थे गलती से, पैराशूट गिरना इधर था, गिर उधर गया था। तो उसमें से उन्होंने क्या किया कि उन्हें बाइज्जत, और हमारे भारतीयों ने भी फोर्स किया, ये याद दिलाया कि युद्ध के ये रूल्स हैं, उसे आप उल्लंघन मत करिएगा वरना बहुत बुरा हो सकता है पाकिस्तानियों के साथ, ठीक है, कि हमारे एक व्यक्ति को आपने कुछ खतरा किया ना, तो मान के चलिएगा कि फिर क्या होगा। युद्ध के जो भी अभी तक हुए हैं चार युद्ध, उसमें तो पाकिस्तानी अच्छे खासे देख चुके होंगे कि क्या कैसे है, और यहाँ पे बाइज्जत उन्हें लाके पहुँचाया जाता है। तो आप देख सकते हैं कि किस तरीके से ये इसके कुछ रूल्स होते हैं। अब देखिए यहाँ पे कि सेना को उतने ही बल का प्रयोग करना चाहिए जितना आत्मरक्षा के लिए जरूरी हो, और उसे एक सीमा तक ही हिंसा का सहारा लेना चाहिए। बल प्रयोग तभी किया जाए जब बाकी उपाय असफल हो जाए, ठीक है, यानी कि आपको बल प्रयोग भी करना बट उतना ही जितना कि आप सेल्फ डिफेंस कर सको, ज़्यादा मत करो। और आप तभी करो जब क्या हो कि सारे पैतरे ही आपके क्या हो जाए, फेल हो जाए। और सुरक्षा की परंपरागत धारणा इस संभावना से इनकार नहीं करती है कि देशों के बीच एक ना एक रूप में सहयोग हो, और इनमें सबसे महत्वपूर्ण क्या होता है, निरस्त्रीकरण, ठीक है, निरस्त्रीकरण हो गया, अस्त्र नियंत्रण तथा विश्वास की बहाली। और इसके बाद क्या है कि निरस्त्रीकरण की मांग होती है और कि सभी राज्य चाहे उनका आकार, ताकत और प्रभाव कुछ भी हो, कुछ खास किस्म के हथियारों से वो क्या करेंगे कि बाज आएंगे। जैसे कि परमाणु हथियार रखने पे आप बिल्कुल कंट्रोल, ऐसा नहीं कि मतलब करते रहो, रखते रहो, रखते रहो, रखते रहो, तो वो तो होगा ना कि भैया हमारे पास ये है, मतलब कहाँ यूज करें, कैसे यूज करें। हमारे पास ही कोई चीज़ आ जाती है ना तो हम लगता है कि घर पे रख के मतलब लोगों को कैसे पता चलेगा कि हमारे घर पे ये चीज़ है, हमारे पास ये चीज़ है। फिर उसको बढ़िया से ले जाके बढ़िया थोड़ा सा अपना जलवा दिखाओ, तब लोगों को लगा अरे वाह इसके पास तो ये है। तो ऐसे फिर मतलब अब उनके पास भी होगा कि रख लेंगे, तो फिर लगेगा कि मतलब अदर कंट्रियों को हमारी ताकत कैसे पता चलेगी, हमने इतने सारे परमाणु बम रख लिए, ये इतने सारे जैविक हथियार बना लिए, कैसे होगा। तो सीधे है कि छोड़ दो, फिर छोड़ दो, तो फिर अब जब छोड़ोगे तो दूसरे देश को ये तो हो जाएगा ये हमें आगाह कर रहा है कि भैया सतर्क रहो, हम कुछ भी कर सकते हैं। तो हमें तो ये शंका बन जाएगी कि ये युद्ध की स्थितियाँ पाल रहा है, मतलब हथियार जमा कर रहा है, युद्ध की स्थिति कभी भी हमला कर सकता है, ठीक है। तो इसलिए क्या होगा कि इतना भी आपको नहीं दिया जाता है कि आप मतलब उनसे यही बताया गया कि हथियारों को रखने के लिए क्या हो कि थोड़ा बाज आए, मतलब थोड़ा कंट्रोल करें।
एग्जाम्पल के लिए क्या हुआ था, उन्नीस सौ बहत्तर की जैविक हथियार संधि biological weapons convention W V W C तथा उन्नीस सौ बानवे की, ये उन्नीस सौ बहत्तर है, ठीक है, उन्नीस सौ बानवे की रासायनिक हथियार संधि केमिकल वेपन्स जो कन्वेंशन था सी डब्ल्यू सी में ऐसे हथियारों को बनाना और रखना प्रतिबंधित कर दिया गया है और 155 से ज़्यादा देशों ने वी डब्ल्यू सी संधि और एक सौ इक्यासी से ज़्यादा देशों ने क्या किया है, सी डब्ल्यू सी संधि पर हस्ताक्षर किए हैं। और इन दोनों संधियों पर दस्तखत करने वालों में से यदि आप देखें कि सभी महाशक्तियां शामिल हैं, लेकिन महाशक्तियां क्या है, अमेरिका तथा सोवियत सामूहिक जो संघर्ष के जो शस्त्र यानी कि अस्त्र शस्त्र या आप बात करें परमाणविक हथियार का विकल्प नहीं छोड़ना चाहती थी और इसलिए दोनों ने इसमें क्या किया है कि अस्त्र नियंत्रण का सहारा लिया है, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ है कि अस्त्र नियंत्रण के अंतर्गत हथियारों को विकसित करने और उनको हासिल करने के संबंध के में कुछ कायदे कानूनों का पालन करना पड़ता है। तो जो अस्त्र नियंत्रण होता है, हमने देखा था कि वो लोग अपने आ, मतलब परमाणु को नियंत्रित करने के, सॉरी हथियारों को नियंत्रित रखने के लिए संधियां की थी, ठीक है। इनमें क्या हुआ कि उन्नीस सौ बहत्तर की एंटी बैलिस्टिक जो आपकी मिसाइलें होती है, तो मिसाइल संधि ने अमेरिका और सोवियत संघ को बैलिस्टिक मिसाइलों को रक्षा कवच के रूप में इस्तेमाल करने से रोका। ऐसे प्रक्षेपास्त्रों से हमले की शुरुआत की जा सकती है और की जा सकती थी। और इसके बाद क्या हुआ कि संधि में दोनों देशों को सीमित संख्या में ऐसी रक्षा प्रणाली तैनात करने की अनुमति थी, लेकिन क्या होता है कि इस संधि ने दोनों देशों की ऐसी रक्षा प्रणाली के व्यापक उत्पादन से रोक लगा दिया। और यहाँ पे आप देखेंगे कि जैसा कि हमने अभ्यास में यहाँ पे अध्याय में देखा भी था कि अमेरिका और सोवियत संघ ने अस्त्र नियंत्रण की कई अन्य संधियों पर भी हस्ताक्षर किए थे। जब हम सोवियत संघ वाला चैप्टर पढ़ रहे थे, उपनिवेश शीत युद्ध के बाद संधियां जो हुई थी आपको याद आनी चाहिए, एक पैराग्राफ में पूरा लिखा गया था वो कौन कौन सी संधियां हुई थी और उसे हम लोग डिटेल से पढ़े भी हैं, ठीक है। तो ये जो संधि होती है अस्त्र नियंत्रण के लिए, वहाँ पे जिसमें से क्या था, सामरिक अस्त्र परिसीमन संधि टू यानी कि स्ट्रेटेजिक आर्म्स लिमिटेशन ट्रीटी जो हुई थी आपकी सेकंड, और समाज सामरिक अस्त्र न्यूनीकरण संधि हुई थी यानी कि स्ट्रेटेजिक आर्म्स रिडक्शन ट्रीटी आपकी हुई थी। और इसमें से आप देखेंगे कि परमाणु अप्रसार संधि यानी कि न्यूक्लियर नॉन प्रोलिफेरेशन ट्रीटी हुई थी आपकी, यानी कि एनपीटी उन्नीस सौ अड़सठ में भी जो संधि आपको देखने को मिली थी। और एक अर्थ में आप देखेंगे कि अस्त्र नियंत्रण संधि की थी, और क्योंकि क्या हुआ था कि इसने परमाणविक हथियारों के उपार्जन को कायदे कानून के दायरे में ला खड़ा किया। और जिन देशों ने क्या किया कि सन उन्नीस सौ से पहले परमाणु हथियार बना लिए थे। कब? उन्नीस सौ सड़सठ से पहले परमाणु हथियार बना लिए थे। तो क्या हुआ, या उनका परीक्षण कर लिया था, उन्हें इस संधि के अंतर्गत हथियार को रखने की अनुमति दी गई, क्योंकि जिनके पास पहले से है तो अब हम कुछ कर नहीं सकते। अब बनाओगे आप लिमिट से ज़्यादा तो यहाँ पे आपको इस संधि के तहत सबसे बात करनी पड़ेगी, पूछना पड़ेगा, जो भी है इसके रूल्स रेगुलेशन आपको मानने पड़ेंगे। उसके बाद यदि आपको इजाज़त मिलती है तो आप बनाओगे, अदरवाइज अपनी मर्जी से जब मन करे आप उत्पादित नहीं कर सकते हो। उन्नीस सौ सड़सठ के पहले जो बन गया उसकी बात छोड़िए, उन्नीस सौ सड़सठ के बाद, ठीक है। अब क्या हुआ कि यहाँ पे जो उनका परीक्षण कर लिया, उन्हें भी कोई बात नहीं, ठीक है रखो आप। उन्हें इस संधि के अंतर्गत क्या हुआ कि इन हथियारों को रखने की तो अनुमति दे दी गई, लेकिन जो देश उन्नीस सौ सड़सठ तक ऐसा नहीं कर पाए थे उन्हें ऐसे हथियार हासिल करने के अधिकार से वंचित किया गया। और परमाणु प्रसार संधि के ने क्या किया कि परमाणविक आयुधों को समाप्त तो यहाँ पे नहीं किया, लेकिन इन्हें हासिल कर सकने वाले देशों की संख्या जरूर कम की है। तो जो परमाणु अप्रसार संधि हुई थी, कब हुई थी, आपको याद आना चाहिए, ठीक है। जो भी कंटिन्यू देख रहे होंगे, एक एक चीज जो अभी हम यहाँ पे पढ़ रहे हैं, हम जब सोवियत संघ या शीत युद्ध पढ़ रहे थे ना, वहाँ पे शीत युद्ध के बाद कि ये घटना है कि ये संधियाँ हुई थी कि ऐसे ही दोनों ही देश क्योंकि अपने आप को पावरफुल समझ रहे थे, और यही बात थी क्यूबा परमाणु संकट, ठीक है। तो इसमें यही घटना आके खड़ी हुई थी सामने कि दोनों के पास ही अच्छे खासे हथियार थे। अब जब दोनों ही हथियार जमा कर रहे थे तो परमाणु हथियार फिर थोड़ा ना देखता कि कौन किसका है। और देखिए जो जैविक हथियार के लेके यहाँ पे चर्चा हुई है, तो ये थोड़ा सा आप इस पे ना ध्यान रखिएगा, चाइना भी शामिल है कि जो जैविक हथियार आप बना रहे हो, उन्नीस सौ बहत्तर में हुआ, उन्नीस सौ बानवे की ये जो घटना है ना, जब भी आप आंसर वगैरह लिखेंगे तो इन बातों को ध्यान रखेंगे कि उन्नीस सौ बहत्तर की संधि क्या कहती है आपको, जैविक हथियार संधि यानी कि बायोलॉजिकल वेपन्स कन्वेंशन, और उन्नीस सौ बानवे की घटना कहती है कि आपका जो केमिकल वेपन्स कन्वेंशन है उसकी बात करती है, ठीक है, कि उसको आप नहीं रखोगे, लेकिन चोरी छुपे तो आप इस्तेमाल कर ही रहे हो और बाद में बाहर आता है तो फिर ऐसी ये भी एक युद्ध का तरीका है। आप किसी को मत मारिए, किसी को कुछ मत करिए, ऑटोमेटिक मर जाएंगे। एक परमाणु आपने जो भी जैविक हथियार बनाया उसे छोड़ दीजिए। हथियार का मतलब यही है कि आपने कोई एक वायरस तैयार कर लिया, छोड़ दो उसे, काम खत्म, ठीक है। तो यहाँ पे इन सबको रखने के लिए अभी इन सब में ना माहिर जो है कुछ ही कंट्रियां हैं, जिनमें से चाइना तो बहुत आगे निकल चुका है, तो वो मतलब आज भी उसके लेबोरेटरी में ये सारे काम चल रहे हैं, जबकि इसे पूरी तरीके से प्रतिबंध किया गया है कि कोई भी ऐसा नहीं करेगा घृणित काम। और उसका आपको रिजल्ट भी देखने को सामने मिल रहा है कि किस तरीके से यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि हो रहा है, ठीक है।
अब यहाँ पे चाहिए ना कि कुछ जो संस्थाएँ बनाई गई हैं कुछ काम करें कि इन संधियों के सहारे की जब आप ऐसा कहा गया था तो फिर इसका इस्तेमाल इतना मतलब ओवर क्यों किया जा रहा है, ठीक है? मतलब संधियों की बात क्यों नहीं मानी जा रही? बस वही है कि कह दो आप कुछ और, करते कुछ और है, ठीक है? अब क्या हुआ कि सुरक्षा की पारंपरिक धारणा ने यहाँ पे ये बात सामने आती है या मानी भी गई थी कि विश्व जो है बहाली के उपायों से देशों के बीच हिंसा चार कम किया था और या किया जा सकता है और विश्व बहाली की प्रक्रिया में सैन्य टकराव और प्रतिद्वंदिता वाले देश सूचनाओं तथा विचारों के नियमित आदान प्रदान का क्या करते हैं, यहाँ पे फैसला करते हैं। और उसके बाद जो दो देश एक दूसरे को अपने फौजी मकसद तथा एक हद तक अपनी सैन्य योजनाओं के बारे में भी बताते हैं। और ऐसा करके क्या होता है कि ये देश अपने प्रतिद्वंदी को इस बात का आश्वासन देते हैं कि उनकी तरफ से यानी कि अचौक, ठीक है, जो है कि औचक हमले की योजना नहीं बनाई जा रही है। और देश ये बताते हैं कि हमारी योजना क्या है, मतलब पूरा नहीं आप बता सकते हो, ठीक है, अब युद्ध करने जा रहे हो और आप बता दो कि ऐसा ऐसा। देखिए, आप जब पढ़ते हैं पेपर वगैरह या देखते हैं न्यूज़ वगैरह, आपने देखा होगा कि भारत और अमेरिका की थल सेना के मध्य ये यहाँ पे अभी सैन्य अभ्यास चल रहा है, या भारत और रूस की वायु सेना के मध्य ये अभ्यास चल रहे हैं। भारत में कभी चलते हैं, कभी कहीं पे चलते हैं, थल सेना के, वायु सेना के, नौसेना के, भारत, थाईलैंड, इंग्लैंड की सेना के मध्य ये अभ्यास चल रहे हैं। इन अभ्यास का मतलब करने का क्या रीजन आपको समझ में आता है? आप खुद दिमाग लगा सकते हैं ना कि जब ऐसे अभ्यास हो रहे हैं तो भाई क्या मतलब है इसका करने का। तो सीधा सा फंडा जो अभी बताया ना इसमें कि कुछ हद तक हम क्या करते हैं कि जो भी है कि हमारा मकसद क्या है, यानी कि फौजी मकसद तथा एक हद तक जो अपनी सैन्य योजनाओं के बारे में एक दूसरे से साझा करते हैं। आपकी सेना किस तरीके से प्रिपेयर होती है, हमारी, वो दोनों अपने ही हुनर, अपने जो भी है पूरा उस अभ्यास के थ्रू वो दोनों सेनाएँ करेगी, क्योंकि वो जो दोनों सेनाएँ अभ्यास करती हैं ना तो युद्ध नहीं करती हैं, अभ्यास ही कर रही हैं, ठीक है। उन दोनों का ही अपना अपना समझ में आता है कि क्या किस तरीके से हो रहा है, इसमें कोई युद्ध करने का मकसद नहीं होता। और देश अस्वस्थ भी रहते हैं यहाँ से कि क्या है कि हाँ ठीक है, मतलब अभी कुछ ऐसी घटना होने वाली नहीं है। इनका आ, आप जब थोड़ा सा ये सब पढ़ेंगे ना तो ये हमारा कंसेप्ट क्लियर रहेगा, तो सीधे चीज़ें हमारी क्लियर हो पाएंगी कि या यहाँ पे ऐसी चीज़ें हो रही हैं तो मतलब इसका कोई बुरा असर नहीं है, ठीक है। क्योंकि आप यहाँ पे आप समझ चुके हैं कि एक, एक हद तक कुछ जानकारी या योजना बताना भी ज़रूरी होता है एक हद तक।
अब कोई दुश्मन है ना हमारा देश, हम उसके साथ नहीं जाके बताएंगे कि ऐसा ऐसा कर लो, ठीक है, वहाँ पे हम बिल्कुल नहीं शेयर करने वाले हैं। तो ये भी हमारे लिए जानकारी रखने वाली बात है। और अब उसके बाद यहाँ पे हम देखेंगे कि देश अपने प्रतिद्वंदी के आ, मतलब इस बात का आश्वासन देते हैं कि उनकी तरफ से वो क्या है कि औचक हमले की योजना नहीं बनाई जा रही है। और क्या होगा कि देश एक दूसरे को यह भी बताते हैं कि उनके पास किस तरह के सैन्य बल हैं। वे यह भी बता सकते हैं कि इन बलों को कहाँ तैनात किया जा रहा है। और संक्षेप में कहें तो विश्वासी बहाली की प्रक्रिया यह सुनिश्चित करती है कि प्रतिद्वंदी देश किसी गलत फहमी या गलत यानी कि क्या हो कि गफलत में पड़कर जंग के लिए आमादा ना हो जाए, इसलिए भी ये ज़रूरी होता है कि आप कुछ बता दो कि हमारी सेना क्या कर रही है, मतलब कहाँ पे अभी हम कौन सी सेना बैठा है, क्या कैसे है, वो सब हमारा पूरा मतलब साझा ही होता है, ठीक है। तो पूरी डिटेल नहीं होती, दुश्मन कंट्रियों के साथ आप नहीं करोगे ऐसा कि आपको पता है कि हमारे साथ इसके साथ युद्ध होने वाला है और आप क्या करो वहाँ पे कि आप अपनी सेना के सारे राज जाके बता दो, तो ये तो बिल्कुल नहीं करते हैं, किसी भी संधि में नहीं लिखा हुआ है और ना ही करना चाहिए, ठीक है, वरना हम खुद के पैर पे कुल्हाड़ी मारेंगे। और ये हमें बिल्कुल भी कतई यहाँ पे ऐसा कुछ करने की कभी सोचना भी नहीं चाहिए। अब देखिए यहाँ पे मैं कुछ एग्जाम्पल जैसे बताई थी ना, कुछ आपके अभ्यास के नेम बता रही हूँ तो आपको और डिटेल से समझ में आएगा। जैसे पे यहाँ पे यदि हम बात करते हैं कि पास एक्स है, ठीक है, अब पास एक्स से अभी हाल फिलहाल 2020 में ये हुआ, ये पी ए एस और आपके एस ई एक्स, ठीक है, तो ये जो था 2020 की घटना, ठीक है। यहाँ पे क्या हुआ, भारत और रूस के मध्य ये युद्धाभ्यास होता है, किसके मध्य, भारत और रूस के मध्य, ठीक है। अब क्या हुआ कि ये कहाँ पे आयोजित हुआ, आपका हिंद महासागर में हुआ। कौन सी सेना थी, तो किन सेनाओं के बीच हुआ था, नौसेना के बीच हुआ था, ठीक है। अभी देखिएगा कि भारत और रूस के मध्य ही होगा, लेकिन ये होगा आ, आपकी किस सेना के बीच, नौसेना के बीच, या कि आप बात करें कि यहाँ पे थल सेना के बीच भी हो सकता है, ठीक है। उनका नाम अलग अलग रहता है, जैसे भारत और सिंगापुर का हुआ, अंडमान निकोबार जो भी अंडमान सागर में हुआ, नौसेना के बीच में हुआ, ठीक है। उस युद्धाभ्यास का क्या नाम था, सिमबेक्स करके नाम था, 2020 में ही हुआ। अभी 2000 यहाँ पे जो शून्य मैत्री करके एक 2019 में हुआ था, भारत जापान के मध्य हुआ था, और ये पश्चिम बंगाल के पा नागर शहर में हुआ था, वायुसेना के मध्य हुआ था, ठीक है। वज्र प्रहार आपका, वज्र प्रहार जो टेन है ये आपका अमेरिका के मध्य होता है, ठीक है। इन सब का करने का कोई मतलब खास मकसद आपको अब समझ में आ रहा होगा कि ठीक है कि क्या है 2019 का ये अभ्यास होता ओनली, ठीक है। और ये कहाँ पे हुआ था आपका, सेंटियल के संयुक्त वेस्ट लुइस मैककार्क में हुआ, कार्ड में हुआ था, थल सेना के बीच हुआ था। तो अब देखिए ये जो सब कुछ हो रहा है वही तो है कि हम साझा कर रहे हैं, ठीक है। अब ऐसा नहीं कि अपनी यहाँ पे हम फाइल ले जाके और उनको दिखा दें कि भैया हमारी फाइल में ये ये मेंशन है, हमारी नौसेना यहाँ पे है, थल सेना यहाँ पे वर्केड है, ये हम यहाँ पे सिचुएटेड कर रखे, ऐसा हम कुछ नहीं कहेंगे, ठीक है। वो यहाँ पे हम लोग सब युद्धाभ्यास करते हैं, धीरे धीरे हम एक दिन भी रहे तो पता चल जाता है, सारी चीज़ें हमारी एक दूसरे से क्लियरिटी आ जाती है कि ऐसा कुछ नहीं है कि युद्ध की स्थितियाँ वगैरह यहाँ से बनेगी, ये वो है। तो सिर्फ भारत के साथ नहीं, हर एक राष्ट्र के साथ यही स्थितियाँ होती हैं। बट दुश्मन देशों को आपको ध्यान में रख के चलना है कि उनके साथ आपके बहुत ही कम ऐसे होंगे कि जो कि युद्धाभ्यास होंगे। देखिए भारत और पाकिस्तान का ना आपको नहीं देखने का मिलेगा कि भारत और पाकिस्तान की सेनाओं के बीच में कुछ ऐसे युद्धाभ्यास हो रहे हैं। हालांकि भारत और चीन की सेना के बीच युद्धाभ्यास हुआ है और जो था वो था हैंड इन हैंड 2019 में हुआ था, ये थल सेना के बीच हुआ था। कौन कौन से देश के बीच? भारत और चीन के बीच हुआ था, ठीक है। लेकिन उसके बाद हुआ था चीन और पाकिस्तान के बीच भी एक हुआ था अभी 2020 में, सी गार्जियन करके था, और यहाँ पे नौसेना के बीच हुआ था। लेकिन अभी भारत और पाकिस्तान के मतलब अभी 2000 में उन्नीस सौ या बीस की बात करूँ तो फिलहाल अभी कोई ऐसे युद्धाभ्यास नहीं हुई है, ठीक है। तो थोड़ा इन पे नज़र रखना आपको कि हम अपने बिल्कुल भी जिन्हें पता है कि इनसे बहुत ही ज़्यादा खतरा, उन्हें तो हम जानते ही हैं, कोई ऐसा हमें अपनी प्राइवेसी साझा करने का कोई भी मतलब वो नहीं है, ठीक है। लेकिन अदर कंट्रियों के साथ अब आप देख सकते हो कि ये युद्ध के जो कुछ पैतरे हैं वो किस तरीके से हैं, क्या है, और जो हम अभी युद्धाभ्यास वगैरह करते हैं इनके क्या आपको मेन रीजन भी आपको अब समझ में आ चुके होंगे। आई आई होप कि आपको ये जितना भी मैंने बताया है थोड़ा बहुत इसमें से आप कुछ ऑब्जर्व कर पाए होंगे, और नहीं समझ में आया तो सो प्लीज़ आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दिया करिए कि हमें नहीं समझ में आया है, कुछ टॉपिक का नाम लिख दिया करिए जो भी आपको नहीं समझ में आया, तो हम उसे दोबारा अच्छे तरीके से और कहीं से सर्च करके आपको एक्सप्लेन करेंगे, ठीक है। मेरे को आता होगा तो ठीक है, अदरवाइज़ कहीं से भी मैं जानकारी लेके आपको वो सर्च बताऊंगी और अच्छे समझाने की कोशिश करूंगी। बट यही है कि आप लोग जब बताओगे यार तभी तो मुझे पता चलेगा कि समझ में नहीं आ रहा, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है, सुरक्षा की अपारंपरिक धारणा, और यहाँ पे आपको समझाने लायक कुछ नहीं था इसलिए मैं पढ़ के निकल गई हूँ, ठीक है, क्योंकि ये सारी चीज़ें जो है वो हम लोग बहुत पहले ही पढ़ चुके हैं, ठीक है। जितने भी संधियां हुई थी शीत युद्ध के बाद, उन्नीस सौ सड़सठ से पहले क्या था, सड़सठ के बाद क्या होने वाला था, वो सब हम लोग क्लियर कर चुके हैं। तो ऐसा मत समझिएगा कि यहाँ से मैडम पढ़ के निकल गई, किताब पढ़ रही, कुछ समझा तो है नहीं रही, तो बिल्कुल ऐसा कुछ नहीं है, कुछ यहाँ पे समझाने लायक थी नहीं, ठीक है। फिर भी आपको नहीं समझ में आया तो बेशक आप कह सकते हो, और यहाँ पे मैं पूरी कोशिश करूँगी कि समझा पाऊँ। अब आएगा अपारंपरिक धारणा, और इसको हम लोग कल नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे कि क्या है। और जो मैंने मेंस का क्वेश्चन दिया है प्लीज़ आप उसे लिखने की कोशिश ज़रूर करिएगा, ठीक है। ऑल the best, मिलते हैं फिर।